क्या आप जानते हो कि उदय सिंह ने अपना उत्तराधिकारीमहाराणा प्रताप को नहीं किसी और को घोषित किया था? जी हाँ, उदय सिंह ने जगमाल को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया था। फिर जगमाल नहीं अगले महाराणा कुंवर प्रताप कैसे बने? ऐसा क्या हुआ था कि अगले राजा राणा प्रताप बन गए? आइए पड़ताल करते हैं इसी घटना की। उदय सिंह ने अपनी मृत्यु के पूर्व पत्नी मोह में अपने छोटे बेटे जगमाल को उत्तराधिकारी घोषित कर दिया था। 28 फरवरी पंद्रह को उदय सिंह की मृत्यु हो गई। उनके अंतिम संस्कार में 25 पुत्रों में से एक उपस्थित नहीं था, उसका नाम था जगमाल। मेवाड़ में जो भी अगला राजा बनने वाला होता था वह अपने पिता के अंतिम संस्कार में सामान्यतः नहीं जाता था। ग्वालियर के रामसा तोमर जो वहीं खड़े थे, कुंवर सगर से पूछा कि जगमाल कहाँ है, वो क्यों नहीं आया? कुंवर सगर ने कहा, क्या आप नहीं जानते राणा जी ने उन्हें उत्तराधिकारी घोषित किया है? यह बात रामसा तोमर के लिए काफ़ी आश्चर्यजनक थी, क्योंकि सामान्यतः राजा की मृत्यु के बाद ज्येष्ठ पुत्र राजा बनता था। साथ ही रामसा तोमर सोच रहे थे कि जगमाल तो काफ़ी छोटा है, उनसे बड़े कई पुत्र हैं, यदि सब में असंतोष फैल गया तो गृह युद्ध भी हो सकता है। रामसा तोमर ने वहीं खड़े अखेराज सोनगरा चौहान से पूछा कि जगमाल को क्यों उत्तराधिकारी नियुक्त किया? अखेराज ने सलूम्बर के कृष्णदास चुंडावत को पूछा कि क्या आपसे इसके बारे में चर्चा की गई? क्या आपसे इसके बारे में सहमति ली गई? कृष्णदास ने कहा कि नहीं, मुझसे कोई इसी प्रकार की सहमति नहीं ली गई है। मेवाड़ में यह परंपरा थी कि उत्तराधिकारी नियुक्त करने से पहले चुंडावतों से इसके बारे में चर्चा की जाती थी। वहाँ पर उपस्थित सभी सामंतों ने एक स्वर में कहा कि उत्तराधिकारी सबसे योग्य होना चाहिए, सबसे योग्य हैं प्रताप। इस प्रकार जब वो वापस आए तो प्रताप को गद्दी पर बिठाया तथा जगमाल को कहा गया कि आप सामने वाली गद्दी पर बैठिए। बाद में जगमाल अकबर की शरण में चला गया। इस प्रकार सामंतों व जनता के सहयोग से प्रताप को महाराणा बनाया गया। इस प्रकार से हम देखते हैं, एक कह सकते हैं कि राजतंत्र के अंतर्गत लोकतंत्र देखा गया, क्योंकि जिसको महाराणा ने उत्तराधिकारी घोषित किया था, सामंतों व जनता ने उसे हटाकर अपनी पसंद के एक व्यक्ति को राजा बनाया। इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।